दोस्तो अब तक आपने किसी महापुरूश या साधू संत को समाधी लेते हुए देखा होगा लेकिन गुजरात के अम्रेली में एक अनोखा मामला सामने आया है जहाँ पर एक किसान ने कार को समाधी दी है बतादे अम्रेली के पार्दिश का गाओं में किसान संजय पोल्रा ने अपनी लखी कार को बेचा नहीं बलकि अपने ही खेत में गार दिया इसके लिए बकाइदा किसान ने अपने खेत में एक बड़ा सा गड़ा खुदवाया और पंडित को बुला कर वीधी विधान से पूजा कर कार को समाधी दी किसान के मुताबिक उसने 15 साल पहले 85,000 रुपे में ये वेगेनार कार खरी दी थी और उस समय वो एक किसान थे और अपने गाओं में ही खेती का काम करते थे वही ये गाड़ी आने के बाद इनकी काफी तरक्की हुई और आज ये औडिकार के मालिक है किसान के मुताबिक इस कार की वज़े से ही उनकी जिन्दगी बदली है एसे में वो इसे स्क्रेप में बेचना नहीं चाहते थे लिहाजा इन्होंने अपनी कार को खेत में दफनाने का फेसला किया बता दे अब ये पूरा मामला सुर्ख्या बटोर रहा है वेसे दोस्तों आपको ये अनोखी खबर केसी लगी नीचे कमेंट में जरूर बताए साथी वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले